नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? उमीद है हमें देखने वाले सभी दर्शक खूब मज़े कर रहे हैं आज हम आपके लिए लेकर आएं हैं बहुत सारी गतिविदियां जिसमें हम गिनेंगे, जोडेंगे, घटाएंगे और खूब खेल भी खेलेंगे अब अगला खेल और भी मज़ेदार है, जानते हैं क्यूं? क्यूंकि आपको अपनी पैंसिल को छलांग लगा कर संख्याओं तक ले कर जाना है मज़ा आएगा ना? आईए, देखते हैं, हमारे पास है एक संख्या पट्टी, जिस पट्टी में एक से लेकर बीस तक अंक लिखे है तो संख्या पट्टी की सहायता से हम सारे सवालों को हल करेंगे सबसे पहले है आठ जमा पाँच, तो अपनी पैंसिल लगिए आठ पर और लगाईए पाँच छलांग एक, दो, तीन, चार, पाँच, कहां पहुँचे? तेरा पर, यानी आठ जमा पाँच हुआ तेरा इसी तरह देखिए, तेरा जमा तीन, यानी पैंसिल कहां रखेंगे? तेरा पर, और कितनी चलांग लगाएंगे? तीन, तो तेरा से हमने लगाई तीन चलांग एक, दो, तीन, हम पहुँचे? सोला पर, बिल्कुल सही, तो तेरा जमा तीन, बराबर लिखेंगे? सोला, आईए, एक और उधारन देखते हैं, दो, जमा सोला दो, जमा सोला, यानी आप पैंसिल रखेंगे दो पर और लगाएंगे सोला चलांग सोला चलांग लगाते लगाते ठक तो नहीं जाएंगे? एक काम करते हैं सोला पर पैंसिल रखते हैं और दो चलांग लगाते हैं सोला पर रखी पैंसिल और लगाई दो चलांग हम पहुँचे सत्रा, अठारा अठारा पर असान हो गया ना? पर क्या दो पर पैंसिल रखकर सोला चलांग लगाने से भी वही अंका आएगा आईए करके देखते हैं रखिए पैंसिल दो पर और लगाए सोला चलांग एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला देखा, दो पर पैंसिल रखे, जब सोला चलांग लगाई, तो भी हम पहुँचे अठारा पर, यानि दो जमा सोला करें, या सोला जमा दो करें, आएगा अठारा ही साथियों, अगली संख्याए हैं, चार, जमा बारा हम, सोच के करिएगा, कहीं बारा चलांग लगाते लगाते, आप ठक न जाए तो चार, जमा बारा, आप हल करें, और जो उत्तर आए, इस बकसे में लिखे आगे देखिए, अरे, यह तो कुछ अलग लग रहा है, हमें पता ही नहीं है कि पैंसिल कहां रखनी है, और कितनी चलांग लगानी है पर दोस्तों, यहां पर दिया गया है कि आप छलांग लगाने के बाद किस संख्या पर पहुँचे, हमें दिया गया है तेरा यानि आप अपने मन से संख्या सोचिए और बताईए कितनी चलांग लगाकर पहुँचेंगे तेरा पर तो हम कर सकते हैं दस जमा तीन यानि दस पर रखी पैंसिल और लगाई तीन छलांग हम पहुँचेंगे तेरा पर इसी तरह अंत में दिया गया है अठारा यानि दो संख्या सोचनी है जिनके जोड से मिले अठारा तो आप इस संख्या को सोचिए और जरूर अठारा बना कर संख्या पट्टी पर कूद कर मजे करते रहिए हमारे पास है गोरी और सपना सपना और गोरी रंगीन पैंसिलों को गिन रही है हम देखते हैं उनके पास कितनी पैंसिले हैं और वो पैंसिलों को किस तरह गिनती है सपना के पास 12 रंगीन पैंसिले है और गोरी के पास 6 रंगीन पैंसिले है सपना ने जोड कर देखा और आए देखें उसने किस प्रकार हल किया 12 के आगे 6 मिलकर हुए गिनकर देखते हैं 12 जमा 6 यानी 13, 14, 15, 16, 17, 18 बारा जमा 6 हुए 18 ये तो था सपना का तरीका पर गौरी ने कैसे किया क्या कोई और तरीका हो सकता है बिलकुल हो सकता है गौरी ने 12 जमा 6 को लिखा 10 जमा 2 जमा 6 यानी गौरी ने 12 को तोड कर 10 जमा 2 लिख दिया और अब 6 जमा 2 कर दिया तो हमें मिला 10 जमा 8 तो भी 18 तो आप भी सोचिए कि आप 12 जमा 6 कैसे करेंगे इसी तरह और तरीके सोचिए और अपने शिक्षक से जरूर बात कीजिए अमन के पास 8 लडू है तथा चरंजीत ने 6 लडू खरीदे दोनों के पास कुल कितने लडू है लडू को गिनने में तो बहुत मजा आएगा हमें करना है आठ जमा 6 तो आठ के बाद फिर से 6 गिन्ती करते हैं हम पहुँचेंगे 9, 10, 11, 12, 13, 14 यानि दोनों के पास मिला कर हैं 14 लडू तो 14 संख्या हम यहाँ इस जगह लिख देते हैं लो लडू वाला सवाल भी हो गया आगे देखते हैं शीना के पास 12 चूडियां है उसकी पहन ने 6 चूडियां और दी अब उसके पास कुल कितनी चूडिया है दोस्तों यह सवाल आप खुद हल करिए कोशिश करिए कि 12 जमा 6 हम किस तरह करेंगे और चूडियों की कुल संक्या इस जगह पर लिखिये साथियों आप छुट्टी वाले दिन कहां जाना पसंद करते हैं? हम मामा के घर? नानी के घर? ओ हो सकता है आप घर में आराम करना पसंद करते हैं पर अगर किसे दिन आपको पिकनिक जाना हो? बहुत तैयारी करनी पड़ेगी ना? हम तो अगला टास भी कुछ ऐसा ही है सोचिए कि आप पिकनिक पर जा रहे हैं तो आप क्या-क्या ले जाना पसंद करेंगे? अपने मित्र के साथ चर्चा कीजिए चर्चा के बाद जो जो समान आपको ले जाना है उसका चित्र बनाएए और कितना समान ले जाना है वो संख्या भी आगे लिखिए आप इसी तरह अभ्यास करते रहे पढ़ते रहे बढ़ते रहे और हसते रहे मुस्कुराते रहे हम फिर मिलेंगे नमस्कार मुस्का कर दित्की कर दो